आज का जो ये वीडियो है dedicated है लड़कियों के लिए लड़कियों को बताने के लिए कि लड़कों का basic और सही nature क्या होता है वैसे लड़के भी ये देख सकते हैं अपनी तारिफ सुनने के लिए या अपनी असलियत जानने के लिए आज मैं behavioral psychology का एक ऐसा factor सामने रखने वाला हूँ जिससे जानना actually हर female को ज़रुरी है क्योंकि अकसर वो गलतियां कर बैठती है पार्टनर को चुनने के लिए और इस वज़य से उनके ex की संख्या बढ़ती है नमस्ते है जी मैं हूँ मैंग धरवान आपका अपना हैपी वाला ही लड़ा तो हम यहाँ बाते करते हैं relationship issues, behavioral psychology और healing science के बारे में जिने सिखकर आप अपनी personal और social life में ग्रो करते हैं वो भी हैपी वाले अंदाज में और इसलिए ही आपको यह channel subscribe कर देना चाहिए, वीडियो को like कर देना चाहिए और comment में लिख के मुझे बताना चाहिए कि वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा और क्यों अच्छा लगा तो दोस्तों आज मैं 4 factor positive बताऊंगा और 4 factor negative बताऊंगा जो लडिकियों को actually समझना चाहिए किसी भी relationship में पढ़ने से पहले या किसी लड़के को judge करने से पहले कुछ लड़के शर्मीले होते है अपनी age की initial age पर लड़के शर्मीले होते है तो लड़कीया उन शर्मीले लड़कों को अक्सर गलत judge कर लेती है जैसे कि बहुत से लड़के जब लड़कियों से बात करते हैं तो उनकी नजरें इधर उधर होती है या नीचे हो जाती है तो लड़कियों को ये दोगा हो जाता है कि ये मेरी नीचेली बॉड़ी पार्ट के तरफ इसकी नजर है लाइक मेरे चेस्ट पे मेरे इनर बॉड़ी पार्ट पर उसकी नजर है, तो लड़किया उसे लस्टी समझ लेती हैं, उसे हवस का पुजारी समझ लेती हैं, गलत तरीके से उसे लेती हैं, तो यह बास समझना है कि वो बेचारा शर्मीला है अब थोड़ा और उसे गौर से समझें, हो सकता है वो लस्टी भी हो, लेकिन ये लस्टी लोग अपनी लस्ट को दिखातें नहीं, क्योंकि वो होश्यार होते हैं, शर्मिले लोग गलती से अपनी बेकोफ्य को दिखा देते हैं, तो मेरी बेहनों समझो, अगर किसी बंदे को आप पसंद कर रहे हैं उसके होते हैं हमारी इंडिन सोसाइटी कुछ ऐसी है जहां हमें सिखाय जाता है कि लड़कियों की रिस्पेक्ट करो लड़कियों की हेल्प करो लड़कियों को सपोर्ट करो है ना तो उस रीजन से कुछ लड़के कर्टियोस होते हैं जैसे कि आप कहीं बस में हैं तो लड़के ले जा रही है तो आपकी गाड़ी को उन्होंने अपने हाथ में लेकर काई कि मैडम आप चलिए मैं गाड़ी लेकर चलता हूं तो यह सब जो रिजन्स है ना यह इसलिए नहीं है कि वो आपको पठाना चाहता है या आपको उस नजर से देखता है या उसके मन में आपके लेकिन वह आपको ट्राइब नहीं कर रहा है तो आप उसकी है ले लिजे या नहीं लेना तो सब्सक्राइब के बाद करते हैं लेकिन उसे इस नेचर की बजासे जजमत कीजिए इससे आप एक अच्छा पार्टनर खो सकते हैं तीसरा लुख्स को लेकि कभी जजमत करना बह जर्जमत करना क्योंकि looks जो होता है ना बहुत temporary होता है, समझना, looks बहुत temporary होता है, मतलब कि आज वो fit है, healthy है, gym जा रहा है, अच्छा घार है, अच्छा पी रहा है, इसलिए good looking है, लेकिन अगर relationship में आने के बाद वो अच्छे से look को maintain नहीं कर पाद, लेकिन वो आपकी कितनी क्यार करता है, आपके लिए कितना अच्य सोचता है, आपके बारे में सहीं से सोचता है, आपको समझता है, आपको motivate करता है, जिन्दगी में इस relationship की वो इज़त करता है, यह सारी बाते ज़्यादा important होती है. तो looks matter नहीं करता है, मैं यहीं नहीं बोर रहा हूँ, लेकिन सिर्फ looks ही matter करता है, यह समाजना. मैं ऐसे कई लड़कियों को जानता हूँ, जिन्होंने average looking लड़के से शादी की, या average looking लड़के के साथ relationship में आई, और बाद में उन्होंने अपनी fitness को, अपनी life को कुछ इतने अ और fitness हर किसे के हाथ में होता है, अच्छा खाईए, वर्क आट केजे और आप fit हो जाएंगे. चौथा, रोने वाला लड़का, बहुत strong होता है, आप लड़कियों को ये लगता है कि जो लड़का रो रहा है, relationship की भीक मांग रहा है, या किसी problem में वो आके रो रहा है, या दुखी होके रो रहा है, आपको ये लगता है कि ये यारि sympathy gain करने के लड़कियों type रो रहा है, रोने से उसका दुख निकल जाएगा, रोने से उसका frustration बाहर निकल जाएगा, उसके बाद वो कुछ बड़ा कर जाएगा, तो रोने वाले लड़के बहुत strong होते हैं, खुद को भी सम्हालने लायक होते हैं, और आपको भी सम्हालने लायक होते हैं, तो रोने वाले लड़क अखिर दिल के अंदर जो दर्द है उसे अंदर रखने से अच्छाना उसे रोकर बहार निकाल दो और फिर स्ट्रॉंग बन जाओ और फिर खेल जाओ जो भी प्रॉब्लम से उसे लड़ जाओ अब आते हैं negative side पर जिससे हमेशा ध्यान रखना हमेशा बचना इन सब चीजों से चाहे आप कितने भी अमीर लड़के से शादी कर रही हो चाहे कितने भी अमीर लड़के के साथ relationship में आ रही हो कभी भी just a housewife बनकर बच्चे पैदा करने के बारे मत सोचना क्योंकि कोई भी रहा होगे इसके नीचे रहा होगे फिर वो हाथ यहाँ पर रखे यहाँ पर रखे यहाँ पर रखे यहाँ पर रखे यह अपने जूते के पास रखे उस हाथ के नीचे ही आपको रहना पड़ेगा यह सच्चाई है आपको सर्बल डिपेंडेंट होना ही पड़ेगा अगर आप इज़्द चाहती हो देखो सब कुछ अच्छा अच्छा है तब तो ठीक है चलो खाने पिने के लिए सही में अगर वो बिगड़ गया अगर वो मुकर गया अगर रिलेशन्शिप में वो पागल हो गया अरे मर गया कहां जाओगे माब आपके पास जाओगे माब आप स्विकार करेंगे माब आप रखेंगे जिल्दत की जिन्दिगी जाओगे अपने और अपने बच्चों को कैसे पालोगे नहीं तो पहले इतना पड़ लिख लेजए इतना स्किल ले लेजए कि आप सेल्ब डिपनेंट हो सकती है और लड़कों से बच करना, हवस के पुजारियों से बच करना, ये कभी काम नहीं आएंगे कभी काम नहीं आएंगे इनका मकसद ही है आपके सब enjoy करना, इनका मकसद ही है आपके सब मज़े लेना, physically pleasure पाना, ये लड़के को हमेशा आप कैसे judge कर सकते हो कि अगर वो बंदा आपसे आपकी न्यूड पीक मांग रहा है, आपके प्रावेट फोटोज मांग रहा है, आपके प्रावेट मुमेंट्स की फोटोज ले रहा है, वीडियोज बना रहा है, समझ जाना वो लस्टी है, वो सिर्प उसका फैदा उठाने के लिए, आपको ब्लै हर एक अच्छा लड़का, हर एक अच्छा मेल आपकी इज़त के बारे में पहले सोचेगा, हर उस चीज से आपको बचाएगा, जिस से आपकी इज़त खराब हो सकती है, एक अच्छा मेल वही होता है, जो अपनी फिमेल की इज़त को अपनी इज़त मानता है, तो हमेशा इ आपके physical problems को, आपकी health issues को, हर चीस को दर किनार करके, अगर वो सिर्फ sex की demand करता है, हमेशा sex के बारे हैं बात करता है, ऐसा male, relation के लायक नहीं है, लात मारो, दफा करो अपनी जिन्दगी से, तीसरा, कपड़ों से judge मत करना, ऐसे बहुत सारे males मैंने देखे हैं, relationship में देखे हैं जो बहुत modern दिखते हैं लड़के, spicy hairs होंगे, अच्छे कपड़े होंगे, branded घडिया होंगी, branded shoes होंगे, branded गाडियां घूमेंगे, लेकिन सोच दक्या नोसी होती है, उनके परिवार की सोच बहुती घटिया दक्या नोसी होती है, खुद modern रहेंगे, लड़की को गुंगट म को समझ लो, कि उनका परिवार कैसा है, ये लड़के क्या करते हैं, पता है शादी, अपनी modern lifestyle दिखा के शादी करते हैं, और लड़की को घर का गुलाम बनाते हैं, घूंगट में रखते हैं, खुद शिकार पे फिर बाहर निकलते हैं, तो ऐसे घडिया लड़कों साथ कभी relationship मत बनाना, छोड़ो लात मार के निकलो, क्योंकि मैंने ऐसे कई simple looking लड़कों को देखा है, जो simple dress पहनते हैं, simple looks रखते हैं, लेकिन उनका जो lifestyle है, उनका जो सोच है, बहुत modern होता है, बहुत broad mentality रखते हैं, खुद simple होते हैं, लेकिन wife को, अपनी girlfriend, अपनी wife को बहुत ही अच लुक्स के बिर्स पर कभी जजमत करना, कि वो इतना modern है, तो आपको भी modern lifestyle देगा, ये दोखा है, आखरी, चौथा, सबसे important, commitment में कभी मत फसना, commitment करना कोई बड़ी बाद नहीं होती है, ऐसे लड़के कितने मैंने देखें, ऐसे का अपनी consultancy में, ऐसे कितनी लड़कियों के मैंने दुख सुने है, जिसने 3-3 साल का commitment, 4-4 साल का commitment, commitment करकर के, commitment करकर के, कि शादी कर देंगे, घुमने जाएंगे, ऐसी last टेल रहे कि तुमको ये दिलौँगा, वो दिलौँगा, बोल बोल करके, सालों मजे लिया है लड़कियों का, सालों तक शोशन किया है लड़कियो समाज सब कुछ सामने आएगा, धोखा खा जाओगे, सिप commitment के नाम से, आप अपने अंदर कोई ऐसी future planning मत कर लो, कि आपका सब कुछ उस future planning के बिहाफ में ठीका हुआ है, ठीक है, relationship में रहो, मज़े करो, इमानदारी से रहो, खुश रहो, लेकिन अपने लिए ना हमेशा एक बीज बना के चन्न है, उसकी commitment के भरोसे कुछ नहीं होगा, ये बात आपको हमेशा समझने है, ये थी कुछ आड़ बातें जो लड़कों के बारे में समझनी बहुत जोरी थी, females को और males को भी, ऐसी ही psychological बातों को हम discuss करते रहेंगे, behavioral psychology और relationship issues के problems को discuss करते रहेंगे, आने वाल इसेखे अ